आज मैं आपको कुछ मास्क बना कर दिखा रही हूँ जो आप अपने स्काफ से बना सकते हैं गल्स के लिए बहुत ही सही है अब घर से बाहर निकलना होगा 18 से लोगडाउन खुल जाएगा तो हम लोग बाहर निकलेंगे तो उसके लिए हमें कैसे सेफटी करना है आपको मास्क खरीदने की भी जरूत नहीं है आप जो स्काफ लेते हैं गर्मियों में आप पूरा फेस भी कैसे कवर करते हैं किस तरीके से आप अपने आपको सुरक्षत रख सकते हैं मास्क आप घर में बना सकते हैं अपने स्काफ से मास्क बना सकते हैं बनेगा भी वो तो मोटा बनेगा अच्छा बनेगा और आपके लिए सही रहेगा तो आईए शुरू करते हैं वीजियो की इस तरीके से आप कोई भी सकाफ, ले लिजेए को टन का होगा तो जादा अचछा होगा और इस तरीके से आपको फोल्ड करना है जैसे मैं इसमें फोल्ड कर रही हूँ ऐसे ही सेम, को को सटर करके पतला कर लेना है इस types तरीके से और पूरा इसको फोर्ड करेंगे हमाय पास ऐक अच्छा लैंध होता है जब हम सकाफ यूज करते हैं घल के पास अच्छी लैंध के स्काफ भी होते हैं छोटी लैंध यह बे доступी अमें लंबे में सकाफ लिया है और आपके पास जैसे कि volontaire के यहां से अपको मिलाना है और आपको इस तरीके से फोल्ड कर लेना है चारों तरफ से आपको ऐसे फोल्ड करना है ब्राबर रखना है कपडे को आपको बिल्कुल भी इक्वल होना चाहिए ईक्वल होगा तो जाधा अच्छे से आप इसको कर पाएंगे अब देखे आप इसको देख सकते हैं equal करके मैंने इसको रख लिया है और इसके बाद आपको क्या करना है इसके बाद आप एक rubber band लेंगे जो आप hairs में लगाते हैं वो band लेंगे और दोनों तरफ से उसको अंदर इस तरीके से लगा देंगे अब जो भार हमारा fold बचे थे उसको आपस में इस तरीके से fold कर देंगे अब scarf का mask क्यों आप बना सकते हैं देखें scarf का mask अब बनाते हैं तो ये थोड़ा मोटा होगा और आपके face को अच्छे से cover कर लेगा इस तरीके से मैंने ये बना लिया है अभी मैं इसको बाद में आपको लगा कर दिखाती हूँ ये मैंने एक और scarf ले लिया है और ये जो है horizontal में है तो मैं इसको कैसे fold करना है मैं वो बताऊंगी इसको हमें tikona side करके fold करना है इस तरीके से आपको tikona fold करना है और इसका जो उपर का सिरा है आप इसको अच्छे से पकर के बीच में रखेंगे आसपास के दोरों सिरो को भी आपको ऐसे रखना है इकोल करना है दोनों को इकोल करना है length बराबर होनी चाहिए इस तरीके से मैंने रख लिया है अब इसको हम fold कर लेते है यह मैंने fold कर दिया है इस तरीके से आप इसको fold करेंगे देखे अब ये भी थोड़ा मोटा scarf है मोटा बन जाएगा और आपके लिए बहुत safe रहेगा हम अब भार निकलेंगे तो हमें अपनी safety का ध्यान बहुत रखना है आप इस तरीके से ले सकते हैं मास्क हमारे थोड़ा heavy होंगे तो हमें ज़्यादा दिकत नहीं आएगी और ये हमने rubber लगा लिया है और इसको भी हम इस तरीके से fold कर देंगे आपस में ये एक अच्छा और आप अराम से wear कर सकते हैं ऐसा मास्क बन गया है पूरे face को आपके cover करेगा आप देख सकते हैं दोनों मास्क हमारे अब तैयार हो गए है आप इसको face पे आपको कैसे लगाना है इस तरीके से आपको face पे लगाना है आपने देखा पूरा chin से लेके आईस से लेके पूरा cover है ये कहीं से भी आप आपको यहां पे कोई भी infection नहीं जाएगा बिल्कुल perfect इस तरीके से पूरा आपके face पर लगेगा next दूसरा भी मैं आपको लगा कर दिखा रही हूँ ये भी same है आप देख सकते हैं आपके पास कोई भी scarf हो आप उसका mask बना कर use कर सकते हैं अब आपको अपना face कैसे cover करना चाहिए अगर आप भार जा रहे हैं दूप में भी भार निकलते हैं तो भी हम अपने face को cover करते हैं और अब हमें अपने face को cover इसलिए भी करना है क्योंकि हमें corona से लड़ना है तो सबसे पहले आपको इस तरीके से अपने face को cover करना है डपल cover करेंगे तो जादा safety होगी क्योंकि हलके होते हैं हमारे mask हमारे जो scarf होते हैं थोड़े हलके होते हैं अब side में आपको इस तरीके से pin लगानी है यह पूरा face आपका cover हो गया आसपास से एक दूसरे तरीके से भी अपना यूज कर सकते हैं अपने scarf को आपको ऐसे आपस में पकड़ना है बीच में जो है उसको अपनी बांद लेना है पिछे एक knot लगा लेंगे आप knot लगा लेंगे तो उसके बाद यह से की और हो जाएगा अच्छे से आपको यहां पर knot लगा देनी है अब इसको भी हम डबल करेंगे डबल करने के लिए आपको क्या है पहले इसको अच्छे सेहरा है अपने कानों के साथ सेट करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि उसके बात तो हवा कहीं से भी नहीं गुश सकती अब डबल करने के लिए नीचे का पोशन पकड़के सेम ऐसे ही आपको एक नौट और लगानी है जिससे कि ये पूरे तरीके से आपको सेफटी दे सके अब आप चाहें तो उपर से आप अपना कैप यूज़ कर सकते ह हैं घर्मी में जाते हैं अगर आपको नहीं है नहीं पसंद तो आप सिंपल इस तरीके से भी अपने फेस को कवर कर सकते हैं आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा पसंद आया तो शेर करें लाइक करें कमेंट करें जुड़े रहें कल्पना ओलिन बन के साथ